ITBP Bharti 2020-21। नमस्कार दोस्तों, आईटीबीपी कांस्टेबल की भर्ती का इंतजार करने वाले लाखों अभ्यर्थियों के लिए एक अच्छी खबर आ ही चुकी है। बिल्कुल दोस्तों, यहाँ पर आईटीबीपी की तरफ से 8000 से ज़्यादा पदों पर यहाँ पर सिपाही के पदों पर बड़ा रिक्रूटमेंट किया जाने वाला है। दोस्तों, इसको लेकर हाल ही में गृह मंत्रालय की परमिशन भी मिल चुकी है, जिसमें यहाँ पर आईटीबीपी ने 40 नई बटालियनों की मांग रखी थी, लेकिन दोस्तों गृह मंत्रालय की तरफ से 8 नई बटालियनों की मंजूरी दे दी गई है। प्रत्येक बटालियन में 1000 जवान भर्ती होंगे और टोटल 8000 नए जवान भर्ती होने वाले। दोस्तों, इसको लेकर हम संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में डिटेल से बताने वाले हैं कि इस वैकेंसी में भर्ती होने के लिए योग्यता क्या होगी, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होगी, एज क्राइटेरिया क्या होगा, सिलेक्शन प्रोसेस आपका क्या होगा, इसको लेकर संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में डिटेल से बताने वाले हैं। अगर आप भी आईटीबीपी में भर्ती होना चाहते हो तो अब आपको भर्ती होने से कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि दोस्तों बड़ी बिल्कुल यहाँ पर डिपार्टमेंटल 8000 पदों का एक बहुत ही बड़ा रिक्रूटमेंट होने वाला है आईटीबीपी में। बिल्कुल दोस्तों, इसको लेकर संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में डिटेल से बताए। उससे पहले अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दे। चैनल पे अगर आप पहली बार आए हो और आगे आने वाले आईटीबीपी नए रिक्रूटमेंट 2021 से रिलेटेड अपडेट पाना चाहते हो, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर ले। तो चलो दोस्तों, देखते हैं सारी जानकारी। उससे पहले आप जिस राज्य से बिलोंग करते हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बताएं, क्योंकि आपके राज्य का भी कोई भी नया रिक्रूटमेंट आए तो उसकी जानकारी भी आप तक सबसे पहले पहुंचते रहे। तो चलो दोस्तों, देखते हैं सारी जानकारी। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो आईटीबीपी की 7 नई बटालियन की मिली मंजूरी, चीन सरहद पर भारत की बढ़ेगी ताकत। बिल्कुल दोस्तों, यहाँ पर भारतीय जो Indo Tibet border security force है उसने 40 नई बटालियन की मांग की थी भारत चीन तनाव के बीच देखते हुए, और गृह मंत्रालय की तरफ से मात्र 7 ही बटालियनों की परमिशन मिली है। बिल्कुल दोस्तों, 7 बटालियन की परमिशन मिली है और गृह मंत्रालय ने कहा है कि जल्द ही बाकी की यूनिट में भी रिक्रूटमेंट करवाया जाएगा, लेकिन पहले इन 7 जो नई बटालियन बनेगी इनका रिक्रूटमेंट करवाया जाएगा। तो आपके लिए अच्छी खबर है। पूरी न्यूज में आपको डिटेल से बता देता हूं, यहां पे आप देख सकते हो। तो दोस्तों यहां पर बता देता हूं, आज तक को गृह मंत्रालय के सूत्रों से मिली जानकारी के हिसाब से 7 बटालियन मिलने से कुल 47 बीओपी पर जवानों को तैनात किया जा सकेगा। वहीं इनमें से 39 बीओपी अरुणाचल प्रदेश के अलग अलग इलाकों में, साथ ही उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश और लद्दाख की कुछ बीओपी में भी आईटीबीपी के जवानों को तैनात किया जाएगा, क्योंकि ज़्यादातर जो आईटीबीपी के जवान है वो भारत चीन यहाँ पर जो पीए जो आपके पीएससी है वहाँ पर ज़्यादातर जवान है उनको यहाँ पर तैनात किया जाता है। उसके अलावा स्पेशल बड़ा रिक्रूटमेंट एलएसी के लिए ही हुआ है। यहाँ पर पूरी डिटेल में आपको दिखा देता हूँ। सैंतालीस बीओपी पर जवानों की होगी तैनाती। वही भारत चीन सरहद पर तैनात हो गए सभी यह आठ हजार जवान। साथ ही गृह मंत्रालय ने दी है सैद्धांतिक मंजूरी। बिल्कुल दोस्तों, सीमा पर भारत और चीन में बल चल रहे तनाव के बीच केंद्र सरकार लगातार सुरक्षा बलों की ताकत बढ़ाने में जुटा है। ऐसे में गृह मंत्रालय के सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक गृह मंत्रालय सैद्धांतिक तौर पर सहमत हो गई है कि जल्द ही सात नई बटालियन आईटीबीपी को मिल जाएगी। वही सूत्रों के मुताबिक आने वाले दिनों में इसके लिए कैबिनेट नोट लाएगा और कैबिनेट की मंजूरी के बाद नई बटालियन के लिए जवानों का चयन भी शुरू हो जाएगा। वही पिछली कई वर्षों से आईटीबीपी का ये मामला अटका हुआ था, लेकिन जिस तरीके से भारत चीन सरहद पर इस वक्त हालात बने हुए, ऐसे में सरकार किसी भी तरीके की कमी नहीं छोड़ना चाहती है। वैसे ही आईटीबीपी को अब जल्द ही सात बटालियन मिल जाएगी, जिनकी तैनाती भारत चीन सरहद पर मौजूदा अलग अलग बीओपी पर की जाएगी। आज तक को गृह मंत्रालय के सूत्रों ने जानकारी दी है कि सात बटालियन मिलने से कुल सैंतालीस बीओपी पर जवानों को तैनात किया जा सकेगा। वहीं इनमें से उनचालीस बीओपी अरुणाचल प्रदेश के अलग अलग इलाकों में, साथ ही उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश और लद्दाख की कुछ बीओपी में आईटीबीपी के जवानों को तैनात किया जाएगा। साथ ही सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार अरुणाचल प्रदेश से लगती चीन सीमा पर चीनी सैनिकों की तरफ से आए दिन घुसपैठ करने की कोशिश की जाती है, जिस पर आईटीबीपी लगातार लगाम लगाती रही है और अब इन बटालियन की संख्या बढ़ाने से जवानों की अतिरिक्त तैनाती भी सरहद पर की जाएगी। बता दें कि भारत चीन सीमा पर भारतीय सेना के साथ साथ लद्दाख से लेकर अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल से लेकर उत्तराखंड तक आईटीबीपी के जवान तैनात है। वही चीनी सैनिक लगातार इन इलाकों में नजरें गड़ाए रहते हैं। अरुणाचल प्रदेश में आईटीबीपी की एक पोस्ट से दूसरी पोस्ट की दूरी कई जगहों पर 100 किलोमीटर से भी ज़्यादा है। ऐसे में चीनी सैनिकों की घुसपैठ की जानकारी सही वक्त पर नहीं मिल पाती है। पहाड़ी और जंगली इलाकों में पेट्रोलिंग करना भी आसान नहीं होता और कैंप के बीच में कई किलोमीटर का फासला होने से यह समस्या और भी जटिल हो जाती है। यही वजह है कि इस दूरी को कम करने के लिए करीब सात हजार जवानों को लाने की मांग की गई है। यहाँ पर बात करें तो अब इस मांग को गृह मंत्रालय ने सैद्धांतिक तौर पर भी मान लिया है। जल्दी आईटीबीपी को जवान मिल जाएंगे और सरहद पर इनकी तैनाती भी की जाएगी। तो दोस्तों बिल्कुल आपके लिए अच्छी और राहत भरी खबर है सेना में जाने वाले अभ्यर्थियों के लिए खासतौर से, क्योंकि यहाँ पर आईटीबीपी में अलग से सात हजार जवान होंगे भर्ती। तो यहाँ पर प्रत्येक बात करें तो सभी राज्यों के जवानों को भर्ती होने का मौका मिलेगा, जिसमें आपके मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेटों को भर्ती होने का मौका मिल जाएगा।
अगर आप दसवीं पास हो तो। बिल्कुल दोस्तों, दसवीं पास वाले सभी अभ्यर्थियों को भर्ती होने का मौका मिल जाएगा। साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपकी हाइट 170 सेंटीमीटर होनी चाहिए मेल कैंडिडेट की, जबकि एसटी को और हिल एरिया वाले अभ्यर्थियों को हाइट में छूट दी जाएगी। वही सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो सबसे पहले फिजिकल होगा और फिजिकल में पाँच किलोमीटर की रेस होगी और जिसमें आपको चौबीस मिनट का समय दिया जाएगा। फिजिकल पास करने वाले अभ्यर्थियों को अगले चरण के लिए क्वालिफाई किया जाएगा, मतलब रिटन टेस्ट के लिए क्वालिफाई किया जाएगा और उसके बाद में यहाँ पर रिटन टेस्ट होगा। रिटन में दोस्तों कुल मिला के सौ क्वेश्चन आपके आने वाले हैं और प्रत्येक क्वेश्चन एक नंबर का होगा और यहाँ पर बिना किसी नेगेटिव मार्किंग के आपका पेपर होने वाला है और पेपर में जो भी कैंडिडेट क्वालिफाई होंगे उन सभी का मेडिकल टेस्ट होगा और मेडिकल टेस्ट के बाद में उनका फाइनल मेरिट लिस्ट के आधार पर चयन किया जाएगा। बिल्कुल दोस्तों आईटीबीपी के द्वारा लगातार यहाँ पर अपनी नई बटालियन जो बनाने को लेकर गृह मंत्रालय को कई बार रिपोर्ट भेजी गई, लेकिन अब आईटीबीपी को गृह मंत्रालय की तरफ से आखिर मंजूरी मिल ही चुकी है, जिससे यहाँ पर सात से आठ हजार नए जवान है वो आईटीबीपी के डिपार्टमेंटल रिक्रूटमेंट के द्वारा भर्ती होंगे। काफ़ी बड़ा रिक्रूटमेंट आप इसे मान सकते हो जो डिपार्टमेंटल तरीके से आईटीबीपी की तरफ से करवाया जाएगा। तो दोस्तों ये थी एक मेरे द्वारा दी गई छोटी सी जानकारी आईटीबीपी की आगे आने वाली हर प्रकार की रिक्रूटमेंट रैलियां, साथ ही आईटीबीपी के आगे आने वाले हर प्रकार के रिक्रूटमेंट की अपडेट भी अगर आप पाना चाहते हो, चैनल पे पहली बार आए हो, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको सेना भर्ती के साथ में पैरामिलिट्री फोर्सेज के भी आगे आने वाले हर प्रकार के रिक्रूटमेंट की अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। तो दोस्तों आशा करता हूं जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पे अगर आप पहली बार आए और आगे आने वाले ITBP recruitment से रिलेटेड हर प्रकार की अपडेट अगर आप पाना चाहते हो, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर ले। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।